है लो दोस्तों मैं हूँ आपका मेडिकल दोस्तों और मेरे इस मेडिकल दोस्त चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत हैं है लो दोस्तों हमारे इस एजुकेशनल यूटूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत हैं दोस्तो मुझे आए दिन केमेंट मिलते हैं कि महिलाओं में जो दूद बढ़ाने की जो दवाव आती है आयरवेदिक उसके बारे में हमें जनकारी दें तो आज की वीडियो में इसी बात पर हम चर्चा करेंगे उसके लिए आप इस वीडियो को जरूर सुरू से अंते तक देखें साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर करना ना भूलें तो चलिए दोस्तों ज्यादे समय नगवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं अक्सर दोस्तों कुछ माहिलाओं में डिलेवरी के बाद उनको जो दूद है उनका जो मिल्क है वो ज्याद़ उतरता नहीं यानि कि ज्याद़ उन्हें मिल्क नहीं होता जिसके चलते उनके बच्चे को प्रयाप्त मात्रा में दूद मा का नहीं मिल पाता जिसके चलते बच्चा काफी चिर्चिडा सा रहता है भूखा रहता है और इस दोरान जो है डब्बे के दूद पिलाने की आउसकता पड़ जाती है डबा का दूद पिलाना दोस्तो अगर मा का दूद नहीं हो रहा है तो पिलाना ही पड़ता है लेकिन डबा का दूद पीने की वज़े से बच्चों में तमाम तरह की दिक्कते आने लगती हैं जैसे कि बच्चे का सही तरीके से विकास ना होना या फिर बॉटल का जो इस्तमाल किया जाता है यानि कि जो बॉटल दूद पिलाने के लिए इस्तमाल किया जाता है उसका अच्छी तरह से साफ सफाई ना होना जिसके चलते बच्चे को बार बार गैस बनना पेट का खराब हो जाना पेट में दर्द होना इस तरह की समस्याएं देखी जाती हैं जो महिलाएं बच्चों को डब्बे वाला दूद पिलाती है इसलिए अगर महिलाओं का दूद नहीं हो रहा है तो उसे ज्यादा करने के लिए एक बहतरिन ये पाउडर है जिसका नाम है सतारी जो की एक आयरवेदिक पाउडर है ये महिलाओं के दूद प्रोडक्शन को काफी ज्यादा बढ़ा देता है और बच्चे को परियाप्त मात्रा में दूद मिलता है जिससे बच मा का दूद दोस्तों बच्चों के लिए एक अम्रित के समान होता है अगर मा का दूद भरपूर बच्चे को मिल जाए तो उसकी सारीरिक विकास भी सही तरीके से होती है और बच्चे को गैस बनना पेड़ में दर्द होना पेड़ खराब होना इन तरह की समस्याओं से भी निजाद मिल जाता है इसलिए अगर डिलेवरी के बाद मा का दूद तुरंत बच्चों को पिलाए जाए तो काफी बेटर होता है लेकिन कुछ मैलाओं में दूद तुरंत नहीं उतरता तो उन तरह के मैलाओं इस शतारी पौडर के इस्तमाल कर सकती है जो की टोटल और इसे कांटेन्यू जो है 15-20 दिन या महीने दिन के इस्तमाल करने से जिन महिलाओं को थोड़ा सा भी दूद नहीं उतरता था यानि की मिल्क वो नहीं बच्चों को पिला पाती थी दूद ना बनने की वज़े से तो काफी जादा दूद प्रियाप्त मातरा में बनने दोस्तों 15 ग्राम का सचेट है आधी गिलास गुनगुने दूद में डाल कर या फिर दूद नहीं मिलता तो आधा गिलास गुनगुने पानी में डाल कर इस सचेट को शुबर शाम मैलाओं को देना होता है जिससे उन्हें प्रियाप्त मातरा में दूद बनने लगता है और बच्चे का पेट इसली भरने लगता है जैसे कि इसके पायक पे भी मेंशन किया गया है एन नुट्रेशनल टॉनिक इन प्रेगनेंसी एंड पोस्ट डिलेवरी पिरियड डाट इंक्रीज मिल्क शिक्रेशन इन नर्शिंग मदर्स यानि कि यह मिल्क शिक्रेशन को बढ़ा सबी दूद नहीं उतरता इसके मात्र एक दो दिन के इस्तमाल से उन्हें प्रयाप्त मात्रा में दूद उतरने लगता है और वो बच्चों को पिला कर उनका पेट भर सकती है और इसके इस्तमाल करने से उनके बॉड़ी पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता यह हम एक एक पैकेट आधी गलास दूद में लेना होता है और इसे आप कांटिन्यू जो है जिन महिलाओं को दूद ज्यादा नहीं बनता एक से दो महिने या फिर तीन महिने इस शतारी पाउडर का इस्तमाल कर सकती है जो कि बिल्कुल आयरवेदिक है तो यह था दोस्तों महि कारा पाने का एक बहतरिन उपाएं उमेद करता हूं कि वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा तो प्लेज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लिजिएगा फिर मिलता है एक नए वीडियो के साथ